नवी मुंबई नेटवर्ग नवी मुंबई मनपा आयुक्त अभिजित बांगर ने इस दुखत हाथसे के बाद तुरंद आक्टिव मोड में आते हुए नवी मुंबई महानगर पालिका के तमाम ऑक्सिजन सुविधा यंत्रणाओं का बारीखी से जायजा लिया बता दे कि नवी मुंबई के बड़े कोविट के सेंटर्स जैसे सिटको प्रदशनी केंद्र मनपा कोविट के सेंटर राधा स्वामी आश्रम और एक्सपोर्ट हाउज में डियोरा सिलेंडर्स के माध्यम से ऑक्सिजन के आपूर्ति की जाती है यही कारण है कि किसी भी प्रकार की घटना न घटे इसलिए तुरंग सुरक्षा यांत्रणा वो सुरक्षा साधनों में तुरंग बढ़ोतरी करने का आधेश इस दोरान नवी मुंबई मनपा आयुकत दिरी जारी किया नवी मुंबई की बात करें तो यहां पर भी ऑक्सिजन बैड और वेंटिलेटर बैड की कमी का सामना हर दिन नागरिकों को करना पड़ रहा है तो वहीं ऑक्सिजन सिलेंडिस की किलेतों की बाद भी खुद आयुकत अबिचित बांगर ने कबूलते हुए कहा था कि नवी मुंबई के पास अब सिर्फ 20 दिनों का ही ऑक्सिजन का स्टॉक बचा है ऐसे में सवाल उठखड़ा होता है कि आपात कालिन स्थिती में क्या आपात कालिन स्थिती से निपटने के लिए आयुकत अबिचित बांगर ने कई महत्वपुन फैसलिये हैं बता दे कि आयुक अभिजित बांगर ने नवी मुंबई महानगर पालिका के मौजूदा 100 ड्यूरा सिलेंडर्स में अब और 50 ड्यूरा सिलेंडर्स का इज़ाफा किया है सिटको प्रदशनी केंदर में मनपाज जल्धी 75 आईसियो बेड और 30 वेंटिलेटर बेड शुरू करने जा रही है और आने वाले समय में ऑक्सिजन की मांग को देखते हुए आयुक्त अभिजित बांगर ने ड्यूरा सिलेंडरों की संख्या में और बृद्धी करने का आदेश भी जारी किया है संग्रहित सिलेंडर में तरल यानि के लिक्विड ऑक्सिजन दिन बदिन कम होता जाता है अधिक समय तक स्टोर रखने के लिए अतिदे धंडा पानी पड़ता रहे और इसके लिए सभी जगह पर चिलिंग सिस्टम बैठाने की महत्पुर सुचना भी आयुक्त अभिजित बांगर ने दी ऑक्सिजन बैठ के साथ ही साथ आईसीओ सुविधाओं वाले सभी निजी कोविड अस्पतालों को अपने बैठ की छमता के अनुसार आवश्चक ऑक्सिजन में तीन गुना अधिक स्टॉक रखने और इसके लिए बढ़ दी गई आवश्चक सुरक्षा यंत्रणा के बारे में संबंदित आरोगी विभा को सुचित करने पर उन्होंने जोर दिया है बता दे कि जागिर हुसेन अस्पताल की ऐसी दुर्देवी घटना फिर ना घटे और नवी मंबई महानगर पालिका के पास ऐसे समय में आवश्चक बैक अप तयार रहे इसके लिए मनपा का ये प